नमस्कार दोस्तों लाडो के किचन में आसम का फिर से स्वागत है आज मैं होली स्वेसल ब्रेट पकड़ा बनाने जा रही हूं बहुत ही कम मसाले में और स्वाद भी अच्छा बनेगा तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं ब्रेट पकड़ा बनाने के लिए देखें सबसे पहले हम यह चार ब्रेट लिए हैं और साथ में है चार पांच आलू उबला हुआ और यह थोरी सी मटर है इसे भी एक सीटी लगा लिए हैं बहुत ही देखिए बहुत ही अच्छी तरह से यह पक्के त्यार है और एक कटोरी ब पयाज है आप कम मसाले में भी बहुत ही स्वादेश्ट ब्रेट परकड़ा बना सकते हैं तब चलिए सबसे पहले आलू को भून के त्यार करते हैं गैस पर कराही चरहा दिया है इसमें एक चमच के करीब रिफाइन रखेंगे हैं अब रिफाइन गरव हों चुका हा इसमें सबसे पहले जीरा रखेंगे जीरा लाल हो चुका है अब जो आलू वाल रखे थे इसे हाथों से थोड़ा साइसे मिक्स करके और रखे देंगे इसे इसे बड़ा बड़ा ही पीस रहने दिये है अब इसमें मट्टा रख देंगे सबसे पहले इसमें थोड़ी से हल्दी रखेंगे ज्यादा नहीं बस थोड़ा सा ही हल्दी रखना है और थोड़ा सा नेर्चिप आधा चम्मत से भी कम इसमें नमक रखेंगे बेशन में नमक रखेंगे इसलिए इसमें थोड़ा ही नमक रखेंगे अब यह मसाला सी तरह से भून के त्यार हो चुका है अब हम बेशन की घोलवान आते हैं तो बेशन की घोलवान आने के लिए सबसे पहले यह जो बेशन ले रखे थे वह रख दिया है अब इसमें आधा चमच के करीब हल्दी रख दिया हैं आधा चमच मीर्च और स्वाद के हिसाब से आधा चमच से थोड़ी सी जादा नमक है अब इसमें थोड़े थोड़े पानी रखे इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे अब यह देखे बेशन का घोल बनके त्यार हो चुका है तो आब हम ब्रेड में मसाला भरेंगे इस तरह से ब्रेड में मसाला रखके और चाकू के सहाथा से तिरकोनी से काट लेना है इस तरह पकर के हाथ से और इस तरह धीरे-धीरे इस तरह पलट लेना है इसी तरह इसमें भी मसाला भरेंगे अब ब्रेड में जो आलू भर रखे थे उसे इस तरह बेसन में मिला लेंगे अब एक साइड से लाल हो चुका है इसे आप पलट देंगे अब यह ब्रेड बनके त्यार है अब इसी तरह से एक एक करके सब को बना लेना है अब यह ब्रेड पकड़ा बनके त्यार है अगर रेसेपी आपसे को पसंद आये तो प्लीज लाइक और शेयर किजिएगा कमेंट बतायेगा कैसे बना है